जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें ही होती है सफलता जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel RRB math की 94 में और मैं हूं अनिल कुमार। दोस्तों आज हम चक्रवृद्धि ब्याज यानी compound interest का पहला पार्ट पढ़ेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि हमसे नए स्टूडेंट जुड़ सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है? तो मूलधन और एक वर्ष के ब्याज को मिला देने पर बना धन से प्राप्त ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज कहलाता है। दोस्तों चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है कि ब्याज पर ब्याज मिलता है। चक्रवृद्धि ब्याज में ब्याज पर ब्याज मिलता है। जैसे मान लीजिए हमें अगर निकालना है एक हज़ार का, अगर एक हज़ार का मान लीजिए हमें दस परसेंट निकालना है, दस परसेंट दो वर्ष तक का निकालना है, तो हम क्या करेंगे? सबसे पहले हमें करना क्या होगा, यहाँ पे देखिए तो हम एक हज़ार का दस परसेंट निकालेंगे। एक हज़ार का दस परसेंट कितना होगा? सौ होगा। तो यह दोस्तों एक वर्ष का निकला, यह एक वर्ष का निकला। इसके बाद फिर जब दूसरे वर्ष का ब्याज निकालेंगे तो फिर इसके बाद एक हज़ार का एक हज़ार पर ब्याज निकालेंगे, कितना होगा सौ। इसके बाद जो ब्याज आया है पहले वर्ष का, इस पर भी ब्याज निकालेंगे दस परसेंट, तो इस पर ब्याज निकालेंगे तो दस परसेंट होगा, यहाँ पे दस होगा। दोस्तों इसी प्रकार हम जो है ब्याज पर ब्याज निकालते जाएंगे। अब दोस्तों हम एक ट्रिक आपको बताएंगे। जैसे चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है कि दो वर्ष का पूछ लेता है, कभी तीन वर्ष का ब्याज पूछता है, तो कभी चार वर्ष का पूछता है, कभी पाँच वर्ष का और कभी छः वर्ष का पूछता है। तो हम क्या करते हैं कि इसमें एक डाटा याद क्या याद करेंगे कि दो वर्ष के लिए अगर दो वर्ष का पूछता है तो उसके लिए दो एक लिखेंगे, तीन वर्ष के लिए तीन तीन एक, चार वर्ष के लिए चार छः चार एक, पाँच वर्ष के लिए पाँच दस दस पाँच एक, छः वर्ष के लिए छः पंद्रह बीस पंद्रह छः एक। अब दोस्तों इसको हमें याद रखना पड़ेगा। अब आप कहेंगे सर कैसे याद होगा? तो दोस्तों यह बहुत आसानी से याद हो जाएगा, हमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जैसे देखिए दो वर्ष का दिया है तो दो लिखेंगे, तीन वर्ष का है तो तीन, चार वर्ष का है तो चार, पाँच वर्ष का है तो पाँच, छः वर्ष का है छः। पहले हम ऐसे सीरियस से लिखते जाएंगे, इसके बाद लास्ट में देखेंगे सबके लास्ट में एक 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 सबके लास्ट में रहेगा।
इसके बाद जो बीच वाली संख्या वही बदलेगी। वह कैसे बदलेगी, हम इसको कैसे बनाएंगे, आइए हम बताते हैं। बहुत आसान ट्रिक बताएंगे दोस्तों। यहाँ पे देखिए दिया है दो वर्ष का, तो हमें दो वर्ष का सबसे पहले याद रखना होगा कि दो एक होगा। अब तीन वर्ष का निकालना है तो तीन होगा, तीन होगा। इसके बाद यह दो में एक हम जोड़ देंगे, दो और एक जोड़ेंगे तीन होगा। इसके बाद लास्ट में एक लिख देंगे। इसके बाद चार वर्ष का निकालेंगे तो चार वर्ष का पहले हम चार लिखेंगे, इसके बाद तीन में यह तीन जोड़ेंगे छः हो गया, और इसके बाद तीन में एक जोड़ेंगे चार होगा, और इसके बाद कुछ नहीं जोड़ना है, एक लिख लेना है। अब पाँच वर्ष का निकालेंगे तो सबसे पहले पाँच लिखेंगे और चार में छः जोड़ेंगे दस होगा, और यहाँ पे छः में चार जोड़ लेंगे यहाँ पर दस होगा, और चार में एक जोड़ेंगे यहाँ पे पाँच होगा, और इसके बाद एक हम लिख लेंगे। अब उसी प्रकार हम छः वर्ष का भी निकालते हैं। छः वर्ष का निकालना है तो सबसे पहले छः लिखेंगे और इसके बाद पाँच में दस जोड़ेंगे तो कितना पंद्रह हो गया, फिर दस में दस जोड़ेंगे बीस हो गया, फिर दस में पाँच जोड़ेंगे पंद्रह हो गया, इसके बाद पाँच में एक जोड़ेंगे छः हो गया, इसके बाद एक हम यहाँ पे उतार लेंगे। दोस्तों आप बहुत आसानी से बना लेंगे, आप कभी भूलोगे नहीं। अगर दोस्तों आपको याद नहीं है तो आप इसी तरह बनाइएगा, आप अच्छे से बना लेंगे। चलिए दोस्तों कुछ क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, चार हज़ार रुपया पर दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। दोस्तों यहाँ पे दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है। यहाँ पे मूलधन कितना है, मूलधन जो दिया हुआ है चार हज़ार है, मूलधन चार हज़ार है, दर आर कितना है, जो दर दिया हुआ है दस परसेंट है, और समय टी कितना है दो वर्ष है। समय दिया हुआ है दो वर्ष, समय यहाँ पे दो वर्ष का दिया हुआ है, और हमें दो वर्ष का जब ब्याज निकालना है तो दो वर्ष के लिए डाटा क्या था, दो वर्ष के लिए दो एक रखना है। दो वर्ष के लिए दोस्तों हमें दो और एक रखना है। तो सबसे पहले जो मूलधन दिया हुआ है चार हज़ार, उसका हम दस परसेंट निकाल लेंगे। यहाँ पे दोस्तों हम चार हज़ार का चार हज़ार का दस परसेंट निकालेंगे तो दो जीरो से दो जीरो कटा, यहाँ पे कितना बचा, चार सौ बचा, ये चार सौ हो गया। अब दो वर्ष दिया है तो दो बार निकालेंगे। अब दोस्तों अब चार सौ का हम निकालेंगे। अब यहाँ पे चार सौ दिया हुआ है तो चार सौ का दस परसेंट निकालेंगे, दस बटे सौ। अब यहाँ पे देखिए दो जीरो से दो जीरो कटा, चार दहा में चालीस हुआ, यानी पहला जो हो गया चार सौ हो गया, दूसरा चालीस हो गया। अब हम यहाँ पे लिख लेंगे चार सौ और दूसरा क्या दिया हुआ है चालीस है। अब दो वर्ष के लिए डाटा क्या है, पहले दो है तो पहले वाले में गुणे करके दो लिखेंगे, दूसरा एक है दूसरे वाले में एक लिखेंगे। अब यहाँ पे हम गुणा कर लेंगे, चार सौ का दो में गुणा कर लेंगे तो चार दूना के आठ सौ हो गया और चालीस का एक में करेंगे, यहाँ पे होगा चालीस। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। जोड़ने पे क्या निकलेगा, चक्रवृद्धि ब्याज निकलेगा निकलेगा। यहाँ पे जोड़ेंगे तो कितना होगा, आठ सौ चालीस होगा। आठ सौ चालीस रुपया दोस्तों आपका आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिया है पाँच हज़ार रुपया पर दस परसेंट की चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए जो पी जो मूलधन है कितना दिया है, पाँच हज़ार दिया हुआ है। आर कितना दिया है, दस परसेंट है। समय टी कितना दिया है, तीन वर्ष है, समय तीन वर्ष दिया हुआ है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे तीन वर्ष का पूछा है तो तीन वर्ष के लिए डाटा क्या है, तीन तीन एक है। तीन वर्ष के लिए हमें तीन तीन एक रखना है। इसके बाद जो मूलधन कितना दिया है, पाँच हज़ार है। अब पाँच हज़ार का हम तीन बार जो है ये दस परसेंट निकालेंगे, पाँच हज़ार का दस परसेंट कितना होगा, दो जीरो से दो जीरो कटेगा, यानी यहाँ पे पाँच सौ होगा। इसके बाद अब पाँच सौ का निकालेंगे, पाँच सौ का दस परसेंट निकालेंगे तो कितना होगा, दो जीरो से दो जीरो कटा, कितना हो गया, पचास हो गया। फिर पचास का निकालेंगे, पचास का दोस्तों हम दस परसेंट एक बार फिर निकालेंगे तो यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो कटा, यहाँ पे कितना हुआ, पाँच। अब हम इसको लिख लेंगे, यहाँ पे पहले कितना आया है, पाँच सौ आया है, दूसरा पचास आया है, तीसरा पाँच आया है। अब जो डाटा दिया हुआ है तीन वर्ष का, अब हम बारी बारी से गुणा कर लेंगे। पहले तीन का पहले में गुणा करेंगे, इसके बाद दूसरे में भी तीन का गुणा करेंगे, इसके बाद एक है तो यहाँ पे एक का गुणा करेंगे। गुणा करेंगे दोस्तों, तीन का पाँच सौ में कितना होगा, पंद्रह सौ होगा। तीन का पचास में करेंगे एक सौ पचास होगा, पाँच का एक में करेंगे पाँच होगा। अब यहाँ पे हमें सीधे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जोड़ देना है। तो पाँच हो गया, यहाँ पे भी पाँच और पाँच एक छः और यहाँ पे एक, यानी सोलह सौ पचपन रुपया दोस्तों आपका आंसर होगा, यानी यही आपका चक्रवृद्धि ब्याज हो गया। दोस्तों बहुत आसान है, करना कुछ नहीं है, आप बहुत आसानी से बना लोगे, आपको केवल डाटा याद होना चाहिए, आप क्वेश्चन बहुत आसानी से कर लोगे। चलिए अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है दस हज़ार रुपया पर दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चार वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। यहाँ पे दोस्तों चार वर्ष का पूछा है तो सबसे पहले तो मूलधन कितना दिया हुआ है, दस हज़ार दिया हुआ है, मूलधन दस हज़ार दिया हुआ है और आर कितना दिया हुआ है, दस परसेंट, यानी जो दर है दस परसेंट दिया हुआ है। समय टी बराबर कितना दिया हुआ है, चार वर्ष दिया हुआ है। यहाँ पे दोस्तों जब चार वर्ष दिया है तो चार वर्ष का कितना होगा, हम चार छः चार एक रखेंगे, चार वर्ष के लिए चार छः चार एक रखेंगे। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, दस हज़ार का दस परसेंट निकालेंगे। तो देखिए जब हम दस परसेंट निकालेंगे, एक बहुत आसान तरीका बता रहे हैं। जब यहाँ पे हम दस हज़ार का दस परसेंट निकालेंगे तो एक जीरो कम करते जाएंगे। तो दस हज़ार का जब दस परसेंट निकालेंगे तो कितना होगा, कितना होगा दोस्तों, एक हज़ार होगा, एक हज़ार होगा। अब एक हज़ार का जब दस परसेंट निकालेंगे, अब फिर एक हज़ार का दस परसेंट निकालेंगे, यानी इसका फिर दस परसेंट निकालेंगे, तो दस परसेंट इसका निकालेंगे तो कितना होगा, यहाँ पे सौ होगा, एक जीरो कम कर देंगे। फिर एक बार इसका दस परसेंट निकालेंगे तो दस होगा। फिर एक बार दस परसेंट इसका, दस का दस परसेंट, क्योंकि चार वर्ष का पूछा है तो इसका भी हम दस परसेंट निकालेंगे तो ये कितना होगा, एक होगा। अब दोस्तों हमें कुछ नहीं करना है, पहले क्या डाटा है, चार है, छः है, चार एक। अब हम इसमें बारी बारी से गुणा कर लेंगे। पहले चार का गुणा करेंगे, दूसरे में छः का गुणा करेंगे, तीसरे में चार का गुणा करेंगे और चौथे में एक का गुणा करेंगे। यहाँ पे गुणा करेंगे तो कितना हो गया, चार हज़ार हो गया। इसका गुणा करेंगे तो छः सौ हो गया। चार का चार दस में गुणा करेंगे तो कितना हो गया, चालीस हो गया। और यहाँ पे एक का एक में करेंगे तो एक होगा। अब हमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सीधे जोड़ लेना है। तो एक चार और यहाँ पे छः हुआ, यहाँ पे चार हुआ, यानी यही दोस्तों आपका क्या हुआ, चक्रवृद्धि ब्याज हुआ। दोस्तों जब भी चक्रवृद्धि ब्याज पूछता है तो हम इसी तरह लगाएंगे, कुछ नहीं करना है, यही दोस्तों आपका आंसर होगा। इसी प्रकार दोस्तों पाँच वर्ष का भी पूछ सकता है, छः वर्ष का भी पूछे या सात वर्ष का पूछे, कितना हूँ का पूछे, हम इसी रूल का प्रयोग करेंगे, हम इसी मेथड से हल करेंगे। यही मेथड बहुत आसान होगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन को अच्छे से समझ गए होंगे। तो दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए। धन्यवाद।